सबसे पहले हम यहाँ नागरिकता के बारे में कुछ संक्षिप्त जानकारी जो है देखना चाहेंगे कि वास्तव में नागरिकता होती क्या है। तो आइए देखते हैं इसकी एक संक्षिप्त जानकारी। नागरिकता प्राप्त नागरिक राजनीति का पूर्ण सदस्य है। नागरिकता दायित्व, अधिकार, कर्तव्य व विशेषाधिकार प्रदान करती है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अनुच्छेद 5 से 9 को तुरंत लागू कर दिया गया था। नागरिकता भारत सरकार द्वारा प्रदान की जाती है। भारत में रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति जो जन्म से यहाँ पर रह रहा है वह भारत का नागरिक माना जाता है। और इसके अलावा अगर कोई विदेशी नागरिक भारत की नागरिकता लेना चाहता है तो भारत सरकार से आवेदन कर सकता है नागरिकता के लिए। नागरिकता और राष्ट्रीयता में मूलभूत अंतर पाया जाता है। नागरिकता का प्रथम आधार सरकार है, जो कि प्रत्येक व्यक्ति को जो भारत में निवास करता है या जन्मा है उसे यह नागरिकता भारत सरकार या संसद के संविधान द्वारा प्रदत्त है। भारतीय नागरिकता का प्रमाण भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा जारी वोटर आईडी कार्ड है, जिससे पता चलता है कि अमुक व्यक्ति भारत का नागरिक है और उसे भारतीय संविधान के नियमों के तहत वोट करने या मत देने का अधिकार है, जिसके माध्यम से भारत की प्रजातांत्रिक प्रणाली में चुने गए जनप्रतिनिधि के माध्यम से शासन प्रशासन चलाने का अधिकार मिलता है। राष्ट्रीयता का प्रथम आधार जन्म है, जो कि प्रत्येक व्यक्ति को अपने माता-पिता से, जो कि जन्म से भारत में रह रहे हैं, से प्राप्त होती है। राष्ट्रीयता सरकार द्वारा प्रदत्त अधिकार नहीं है, यह व्यक्ति को मूल रूप से जन्म से ही प्राप्त होता है। वास्तविक रूप से जन्म प्रमाण पत्र ही हमारी राष्ट्रीयता का प्रमाण होता है। तो आइए आगे देखते हैं इसके अनुच्छेद। अनुच्छेद 5। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 5 के अनुसार नागरिक होने की शर्तें इस प्रकार हैं। वह व्यक्ति जो संविधान के प्रारंभ पर भारत में अधिवास करता हो, उस व्यक्ति के माता-पिता का जन्म भारत में हुआ हो, वह व्यक्ति संविधान प्रारंभ से 5 वर्ष तक सामान्यतः निवासी हो। अनुच्छेद 6। प्रत्येक व्यक्ति जो संविधान प्रारंभ होने से पहले पाकिस्तान से आया हो, प्रत्येक व्यक्ति जो प्रवास सिस्टम 1948 के अंतर्गत आता है, भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए 19 जुलाई 1948 के बाद पंजीकरण आवश्यक है। यह विदेशी व्यक्तियों के संबंध में है। अनुच्छेद 7। भारतीय संविधान के अनुसार 1 मार्च 1947 के पहले पाकिस्तान जाने और पुनः वापस आने वाले नागरिक भारत के नागरिक होंगे। यहाँ पर यह ध्यान देने योग्य बात है कि 1 मार्च 1947 के बाद पाकिस्तान को जाने वाले नागरिक और दोबारा लौटकर भारत में वापस आने वाले नागरिक को भारत का नागरिक नहीं माना जाएगा। प्रवास का अर्थ है भारतीय संविधान के प्रारंभ से पूर्व प्रवासित, इसका अर्थ है भारत से स्वेच्छा से जाने वाले व्यक्ति। 1 मार्च 1947 के बाद आए व्यक्तियों पर नागरिकता अधिनियम 1955 लागू होता है। अनुच्छेद 8। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 8 के तहत विदेशों में रहने वाले भारतीय मूल के व्यक्ति के भारत के नागरिक होने के लिए शर्तों का उल्लेख किया गया है। अगर किसी भारतीय मूल के व्यक्ति के माता-पिता का जन्म भारत में हुआ हो या दादा-दादी, नाना-नानी का जन्म भारत में हुआ हो अथवा भारत शासन अधिनियम 1935 में जन्मा या परिभाषित व्यक्ति या परिवार हो, उसे भारत की नागरिकता प्राप्त हो जाएगी।
अनुच्छेद 9। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 9 के तहत दूसरे देश की नागरिकता प्राप्त करने पर भारत की नागरिकता का लॉक अपने आप हो जाता है। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 5 से 10 में वर्णित व्यक्ति भारत के नागरिक माने जाते हैं। भारतीय नागरिकों को संसद की विधियों को मानना होता है। किसी व्यक्ति की नागरिकता का निर्वसन संसद विधि द्वारा होगा। प्रयुक्त शब्द प्रत्येक व्यक्ति का निर्वचन मैं जेल में या सजा काट रहे व्यक्ति शामिल हैं, इनको भी भारत का नागरिक माना जाएगा। अनुच्छेद 11। भारतीय संविधान में नागरिकता अधिनियम 1955 द्वारा नागरिकता के अर्जन और निरसन का उपबंध है। 26 जनवरी 1950 के बाद जन्मा व्यक्ति, विदेशी शत्रु और राजनयिक को छोड़कर सभी भारत के नागरिक होंगे। इस स्थिति से पूर्व व्यक्ति के माता पिता का भारत में जन्म होना चाहिए। पंजीकरण द्वारा नागरिकता, आवेदन द्वारा विदेशियों को नागरिकता, नए राज्य क्षेत्र पर संसद विधि द्वारा घोषित व्यक्ति की नागरिकता आदि सभी व्यक्ति भारत के नागरिक होंगे। व्यक्ति की सुरक्षा, स्वेच्छा या संसद विधि द्वारा वंचित कर दिए जाने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। जो अभ्यर्थी शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जल्दी अपने नए वीडियो के साथ पुनः आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। धन्यवाद।